नमस्ते साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Digital Sahayata पर। तो साथियों, जितने भी स्टूडेंट्स झारखंड एकेडमिक काउंसिल के आ, 2023 के अंतर्गत ग्यारहवीं बोर्ड के परीक्षा परिणाम का इंतजार कर रहे हैं, आप सभी का जो परीक्षा परिणाम है वो कुछ ही देर के अंदर जो है जारी किया जा सकता है झारखंड एकेडमिक काउंसिल के ऑफिशियल वेबसाइट पर। अभी तक ये जो वेबसाइट है इसे प्राइवेट नहीं किया गया है। तो दोस्तों, जैसी वेबसाइट प्राइवेट होती है तो उसके कुछ ही समय के बाद जो झारखंड एकेडमिक काउंसिल है वो ग्यारहवीं बोर्ड के परीक्षा परिणाम को जारी कर देंगे। तो साथियों, इस वीडियो का जो टॉपिक है, हम लोग बात करेंगे कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अंतर्गत ग्यारहवीं बोर्ड का जो परीक्षा जितने भी स्टूडेंट्स दिए हैं, स्टूडेंट्स को कितने नंबर लाने होंगे पास होने के लिए। बात करेंगे कि जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें फर्स्ट डिवीजन होने के लिए कितने नंबर लाने होंगे, सेकंड डिवीजन में उनका जो है नंबर क्या होगा, यहाँ पर ग्रेडिंग में नंबर आएंगे या फिर मार्क्स में आएंगे, पूरी डिटेल वीडियो में बताऊंगा। जो फेल स्टूडेंट्स है उन्हें क्या करना होगा, पूरी जानकारी वीडियो में दूंगा, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए साथियों, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियोस हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। तो साथियों, यहाँ पर एक स्टूडेंट्स है जिनका मैंने स्कोर कार्ड जो है यहाँ पर ओपन करके रखा हुआ है। ये 2022 का रिजल्ट है, तो उसको जो है कंफ्यूज नहीं होना है, ये 2022 का रिजल्ट है और मैं सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पर आप सभी को यहाँ पर जानकारी देने के लिए ये जो स्कोर कार्ड है उसे ओपन किया है। यहाँ पर साथियों आप देख सकते हैं जो ग्यारहवीं बोर्ड का परीक्षा होता है दोस्तों वो फुल मार्क उसके अंतर्गत जो है सौ मार्क का होता है। साथियों, ग्यारहवीं के अंतर्गत जो पासिंग मार्क्स होते हैं दोस्तों वो तैंतीस होते हैं। जैसा कि आपने दसवीं में भी पिछले कक्षा में दिया था उसमें भी जो है तैंतीस मार्क्स ही थे पासिंग मार्क्स। आप सभी को इसमें भी जो है तैंतीस नंबर ही लाने हैं पास करने के लिए। और यहाँ पर बताया गया है कि जो है आपको कम से कम आप सभी को जो है चार सब्जेक्ट में जो है पास होना जरूरी होगा, तभी आप जो है कक्षा के लिए यानी कि दोस्तों अगले कक्षा के लिए जो है प्रमोट होंगे। तो अगर आप जो है चार विषयों में पास नहीं कर पाते हैं तो दोस्तों आप जो है फेल हो जाएंगे और आपको जो है जिस कक्षा में आप पहले थे उसी में रहना पड़ेगा। एक साल बाद फिर से आपको दो एग्ज़ाम देने होंगे और पास करना होगा। यहाँ पर फर्स्ट डिवीजन का जो मार्क्स है दोस्तों वो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। मैट्रिक में जैसे थे सेम वैसे ही है। आपको जो है सभी विषयों में जो है साठ नंबर करके लाने होंगे तभी आप जो है फर्स्ट डिवीजन होंगे। यहाँ पर रिमार्क्स में सभी स्टूडेंट्स का जो है प्रमोटेड ही होता है ग्यारहवीं के अंतर्गत। आपको यहाँ पर रिजल्ट दूसरा देखने को नहीं मिलेगा। अच्छा दोस्तों, यहाँ पर आपको एग्रीगेट देखने को मिलेंगे, यानी कि दोस्तों आप जो है प्रमोट हो चुके हैं नेक्स्ट कक्षा के लिए और बारहवीं का एग्जाम आप जो है अगले वर्ष दे सकते हैं अगर आपका जो है प्रमोटेड रिमार्क्स में आता है तो। तो साथियों, ये बात निकल कर आई कि कितने नंबर लाने होंगे, पासिंग मार्क्स क्या है झारखंड एकेडमिक काउंसिल की तरफ से ग्यारहवीं बोर्ड के एग्जाम के अंतर्गत फुल मार्क्स कितने हैं और जो फर्स्ट डिवीजन मार्क्स है वो कितने हैं। तो साथियों, अगर आप सभी को जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और जैसे ही झारखंड एकेडमिक काउंसिल की तरफ से रिजल्ट पब्लिश की जाती है तो मैं उससे संबंधित वीडियोज़ बना के जानकारी आप सभी को दे दूंगा। तो इसीलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा के रखिएगा। धन्यवाद।